ओके अलो प्रेंड कैसे वह आप सब में वी सी और आप देख रहें बाउन टू इन्वेस यूट्यूब चैनल इस वीडियो में यस बेंग के बारे में बात करेंगे यस बेंग का टेक्निकल एनालिसिस करेंगे और देखेंगे कौन से इसके सपोर्ट होंगे कौन से इसके सबसे पहले मिल जाए तो अब हम आ चुके यस बेंग के चार्ट के उपर तो हाल फिलाल जो यस बेंग की क्लोजिन है तो 47.95 इसकी क्लोजिंग है तो अभी देखते यह कितना और नीचे जा सकता है क्योंकि फिछले दो दिन से नीचे जा रहा आज पूरा मार्केट अप था फिर भी यह नीचे गया है तो देखते अभी यह कितना और नीचे जा सकता है और कहां पे यह सपोर्ट ले सकता है तो जो हमारा पहला सपोर्ट होगा वो यह रेड कलर की राइजिंग लाइन पे होगा अगर यह रेड कलर की राइजिंग सपोर्ट लाइन पे अगर यह सपो इसमें डाल दिया इससे अच्छा अगर आपको अगर नौलेज है तो कोई बात नहीं है लेकिन अगर आप बीगनर हो अगर आप ट्राइंग कर रहे हो तो बात अलग है तो आप क्या है कि थोड़ी छोटी कैपिटल से ही इसमें ट्रेड कीजिए और हो सके तो ट्रेड ही ना की हो अगर ये इसको भी ब्रेक करकर नीचे चला गया तो जो हमारा पहला MAIN IMPORTANT سपोट होगा वो कौकूनसा होगा तो जो हमारा मैं IMPORTANT सपोर्ट होगा वह वोगा 41 वन आप जो एक ग्रीन लाइन देख रहे हो वही कि बात करो अगर ये सकते हैं लेकिन जो हमारा इंपोर्टेंड मेंट सपोर्ट होगा वह 30 का लेवल होगा अगर यह 30 के लेवल पे जाके कोई अपसाइड जाने का सिगनल देता है तब भी आप वहां से बाइक कर सकते होती है यह थे हमारे सपोर्ट अब हम इसमें हमारे रजिस्टन्स देख लेते कौन से हमारे रजिस्टन्स होंगे तो जो हमारा पेला एंड इंपोर्टेंड रजिस्टन्स होगा वह कौन सा होगा वह 53 का लेवल होगा अगर यह 53 के लेवल पे आपको ब्रेक करके ऊपर जाता है तब आप इसमें बूलिस मान सकते है लेकिन अगर यह 53 के लेवल पे फिर स से नीचे आ गया तब आप इसमें सोट कर सकते हो अपने इस आप से देखिए क्योंकि ओल्रेडी वोलिटाइज तो के कभी-कभी यह 15-15 परसंट आप चला जाता है कभी-कभी 5 परसंट डाउन चला जाता है मतलब है आप अपने इस आप से प्लान करके जाहिए इसमें तभी य यह फोलींग रजिस्टन से लाइन अगर यह उपर जाके यहां कई thing पोलींग रजिस्टन से लाइन पर टच करके नीचे आने का कोई सान देता है तब आप इसमें फिर से bearish view में आज सकते हो अगर यह इसको भी break करके उपर चला गया तो जो हमारा man and आखरी resistance होगा हाल फिलाल के लिए वो कुन सा level होगा वो level होगा 75 का level अगर यह 75 का level को break करके उपर चला गया तो मैं इसमें proper bullishness मान सकता हूँ लेकिन जब तक यह 75 को level को break नहीं कर पाता तब तक हम इसमें proper bullishness नहीं मान सकते जो हमारा 75 का level है वो एक important level है अगर यह इसको proper break करके उपर चला गया तब भी मैं personal इसमें bullishness मान सकता हूँ तो जो हमारा आखरी and important resistance था वो 75 का level है तो यह होगे हमारी और सा support and resistance और main बात आप अपना plan की जैके मैं यहां से buy करूंगा मेरा इतना stop loss होगा इतना profit होगा और जैसे stop loss या profit हो प्रोफिट की बात अलग है लेकिन जैसे stop loss हो जाता है तो निकल जाओ सखामों का ज्यादा loss होने से अच्छा है कि आप मतलब थोड़ा loss कट करके निकल जाओ तो यह बात याद रखना अगर आप कोई trading करते हो कोई trade लेते हो तो इसमें एक plan होना चैके में इधर entry लोंगा मेरा इतना stop loss होगा मेरा इतना profit होगा वह सब तब भी आप trading में profit बना सक और इतने ज्यादे oversold भी नहीं है मतलब एक normal range में बाद में हम MSCD की बात कर लेते हैं तो जो MSCD हो हाल फिलाल BRS view में यह positive cross और देने वाला है लेकिन क्या कि अभी हाल फिलाल के लिए दोनों लाज चिपक के चल रही है तो इसमें कोई positive sign अभी MSCD के तरप से नहीं मिला जो एक बार MSCD भी क्या है कि बुलिस में आ जाए और चार्ट भी आपका upset moment देना start कर दे तब आप इसमें bullish view में आ सकते हो तो यह था हमारी और से चोटा सा yes bank पे क्या है कि technical analysis अगर आपको analysis कहीं से भी अच्छी लेगी हो तो प्लीज यारो like, comment and subscribe कर देना आप like, comment and subscribe कर देना